हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण 30 ऑब्जेक्टिव प्रश्न का रिवीजन करेंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और इस 30 ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर लीजिएगा, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि झोपड़ी और महल के लड़ाई में अक्सर कौन जीतता है? ए ऑप्शन है महल वाले, बी ऑप्शन है झोपड़ी वाले, सी ऑप्शन है शहर वाले, डी ऑप्शन है गांव वाले। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि झोपड़ी और महल के लड़ाई में अक्सर कौन जीतता है, तो महल वाले जीतते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर प्रश्न है कि नागरी लिपि के शुरुआती लेख कहाँ से मिले? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है पूर्वी भारत से, बी ऑप्शन है उत्तर भारत से, सी ऑप्शन है पश्चिमी भारत से, डी ऑप्शन है दक्षिणी भारत से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नागरी लिपि के शुरुआती लेख कहाँ से मिले, तो दक्षिणी भारत से मिले, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 3 नंबर प्रश्न है कि मिट्टी की अबोध मूर्ति कौन है? ए ऑप्शन है नेता, बी ऑप्शन है जनता, सी ऑप्शन है अधिकारी, डी ऑप्शन है मंत्री। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मिट्टी की अबोध मूर्ति कौन है, तो मिट्टी की अबोध मूर्ति जनता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 4 नंबर प्रश्न है कि जो कुछ नहीं जानता उसे क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है सर्वज्ञ, बी ऑप्शन है अल्पज्ञ, सी ऑप्शन है अज्ञ, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो कुछ नहीं जानता उसे क्या कहते हैं, तो जो कुछ नहीं जानता उसे अज्ञ कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 5 नंबर प्रश्न है कि आंख लाल पीला करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? ए ऑप्शन है गुस्सा होना, बी ऑप्शन है हंसना, सी ऑप्शन है खेलना, डी ऑप्शन है आंख में कीड़ा पड़ना। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आंख लाल पीला करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा, तो गुस्सा करना होगा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण 30 ऑब्जेक्टिव प्रश्न का रिवीजन करेंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा।
और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आपको बोल देना है कि सर हमें ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 6 नंबर। 6 नंबर प्रश्न है कि जो ईश्वर में विश्वास करता है उसे क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है नास्तिक, बी ऑप्शन है आस्तिक, सी ऑप्शन है नरकीय, डी ऑप्शन है ईश्वरीय। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो ईश्वर में विश्वास करता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे आस्तिक कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 7 नंबर। 7 नंबर प्रश्न है कि पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने के किस पीढ़ी के कलाकार थे? ए ऑप्शन है छठी पीढ़ी के, बी ऑप्शन है सातवीं पीढ़ी के, सी ऑप्शन है आठवीं पीढ़ी के, डी ऑप्शन है नौवीं पीढ़ी के। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने के किस पीढ़ी के कलाकार थे, तो सातवीं पीढ़ी के कलाकार थे। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 8 नंबर। 8 नंबर प्रश्न है कि दारिस नामक सोने के सिक्कों से भरा घड़ा किसे मिला था? ए ऑप्शन है हेकल को, बी ऑप्शन है हरकस को, सी ऑप्शन है वारेन हेस्टिंग्स को, डी ऑप्शन है विलियम जोन्स को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दारिस नामक सोने के सिक्कों से भरा घड़ा किसे मिला था, तो वारेन हेस्टिंग्स को मिला था। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 9 नंबर। 9 नंबर प्रश्न है कि पपाती को कौन सा रोग था? ए ऑप्शन है टिटनस, बी ऑप्शन है हैजा, सी ऑप्शन है कैंसर, डी ऑप्शन है मेनिनजाइटिस। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पपाती को कौन सा रोग था, तो पपाती को मेनिनजाइटिस रोग था। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 10 नंबर। 10 नंबर प्रश्न है कि सेन साहब की मोटर कार कितने की थी? ए ऑप्शन है 8,500 की, बी ऑप्शन है 7,000 की, सी ऑप्शन है 7,500 की, डी ऑप्शन है 6,500 की। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सेन साहब की मोटर कार कितने की थी, तो 7,500 की थी। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 11 नंबर। 11 नंबर प्रश्न है कि प्रतिकूल का विलोम क्या होगा? ए ऑप्शन है अनुकूल, बी ऑप्शन है सीधा, सी ऑप्शन है उल्टा, डी ऑप्शन है सदिश। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्रतिकूल का विलोम क्या होगा, तो प्रतिकूल का विलोम अनुकूल होगा। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 12 नंबर। 12 नंबर प्रश्न है कि कवि के अनुसार जनतंत्र के देवता कौन है? ए ऑप्शन है नेता, बी ऑप्शन है मंत्री, सी ऑप्शन है शिक्षक, डी ऑप्शन है किसान मजदूर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कवि के अनुसार जनतंत्र के देवता कौन है, तो किसान मजदूर हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 13 नंबर।
13 नंबर प्रश्न है कि गिरधर लाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था? ए ऑप्शन है किरानी, बी ऑप्शन है ड्राइवर, सी ऑप्शन है मैनेजर, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गिरधर लाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था, तो किरानी था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 14 नंबर। 14 नंबर प्रश्न है कि बिरजू महाराज का संबंध किससे था? ए ऑप्शन है बांसुरी से, बी ऑप्शन है तबला से, सी ऑप्शन है कथक से, डी ऑप्शन है संतूर से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बिरजू महाराज का संबंध किससे था, तो कथक से था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 15 नंबर। 15 नंबर प्रश्न है कि कुंवर नारायण ने बूढ़ा चौकीदार किसे कहा है? ए ऑप्शन है पहाड़ को, बी ऑप्शन है व्यक्ति को, सी ऑप्शन है वृक्ष को, डी ऑप्शन है सैनिक को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कुंवर नारायण ने बूढ़ा चौकीदार किसे कहा है, तो वृक्ष को कहा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण 30 ऑब्जेक्टिव प्रश्न का रिवीजन करेंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 16 नंबर। 16 नंबर प्रश्न है कि खोखा किस कहानी का पात्र है? ए ऑप्शन है 20 के दांत, बी ऑप्शन है शिक्षा एवं संस्कृति, सी ऑप्शन है बहादुर, डी ऑप्शन है मछली। तो यहाँ पे आपको बताना है कि खोखा किस कहानी का पात्र है, तो खोखा 20 के दांत कहानी का पात्र है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 17 नंबर। 17 नंबर प्रश्न है कि जाति प्रथा क्या निर्धारित करता है? ए ऑप्शन है पेशा, बी ऑप्शन है दिनचर्या, सी ऑप्शन है व्यापार, डी ऑप्शन है कुछ नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जाति प्रथा क्या निर्धारित करता है, तो जाति प्रथा पेशा को निर्धारित करता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 18 नंबर। 18 नंबर प्रश्न है कि बेतमा कहाँ स्थित है? ए ऑप्शन है इंदौर के पास, बी ऑप्शन है इलाहाबाद के पास, सी ऑप्शन है पुणे के पास, डी ऑप्शन है पटना के पास। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बेतमा कहाँ स्थित है, तो बेतमा इंदौर के पास स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 19 नंबर। 19 नंबर प्रश्न है कि मछली लेकर कौन भाग गया? ए ऑप्शन है संतू, बी ऑप्शन है बंटू, सी ऑप्शन है भग्गू, डी ऑप्शन है जग्गू। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मछली लेकर कौन भाग गया, तो मछली लेकर संतू भाग गया, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 20 नंबर। 20 नंबर प्रश्न है कि हाथ साफ करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? ए ऑप्शन है हाथ धोना, बी ऑप्शन है सफाई करना, सी ऑप्शन है चोरी करना, डी ऑप्शन है गंदगी फैलाना। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हाथ साफ करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा, तो चोरी करना होगा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 21 नंबर। 21 नंबर प्रश्न है कि किशोर से मार खाने के बाद बहादुर ए ऑप्शन है प्रतिरोध करता, बी ऑप्शन है हंगामा करता, सी ऑप्शन है चुपचाप कोने में खड़े हो जाता, डी ऑप्शन है रोने लगता। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किशोर से मार खाने के बाद बहादुर तो चुपचाप कोने में खड़ा हो जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 22 नंबर। 22 नंबर प्रश्न है कि जापान पर परमाणु बम गिराया गया। ए ऑप्शन है इंग्लैंड ने, बी ऑप्शन है अमेरिका ने, सी ऑप्शन है चीन ने, डी ऑप्शन है रूस ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जापान पर परमाणु बम किस देश ने गिराया, तो अमेरिका ने गिराया, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 23 नंबर। 23 नंबर प्रश्न है कि वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे? ए ऑप्शन है अमेरिका, बी ऑप्शन है ब्रिटेन, सी ऑप्शन है जापान, डी ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे, तो ब्रिटेन गए थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 24 नंबर। 24 नंबर प्रश्न है कि उगते सूरज के देश किस देश को कहा जाता है? ए ऑप्शन है भारत को, बी ऑप्शन है श्रीलंका को, सी ऑप्शन है नेपाल को, डी ऑप्शन है जापान को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि उगते सूरज के देश किस देश को कहा जाता है, तो जापान को कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 25 नंबर। 25 नंबर प्रश्न है कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खां एक प्रसिद्ध थे। ए ऑप्शन है सितार वादक, बी ऑप्शन है सहनाई वादक, सी ऑप्शन है संतूर वादक, डी ऑप्शन है बीड़ा वादक। तो यहाँ पे आपको बताना है कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खां एक प्रसिद्ध थे, तो एक प्रसिद्ध सहनाई वादक थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 26 नंबर। 26 नंबर प्रश्न है कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहाँ के राजा थे? ए ऑप्शन है सौराष्ट्र के, बी ऑप्शन है मिथिला के, सी ऑप्शन है पटना के, डी ऑप्शन है उड़ीसा के। तो यहाँ पे आपको बताना है कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहाँ के राजा थे, तो ये पटना के राजा थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 27 नंबर। 27 नंबर प्रश्न है कि बहादुर लेखक का घर छोड़कर क्यों भाग गया? ए ऑप्शन है चोरी का आरोप लगने पर, बी ऑप्शन है खाना नहीं मिलने पर, सी ऑप्शन है बहुत काम करना पड़ता था, डी ऑप्शन है गाय चराना पड़ता था। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बहादुर लेखक का घर छोड़कर क्यों भाग गया, तो चोरी का जब उस पर झूठा आरोप लगा तो जो बहादुर था ये लेखक का घर छोड़कर भाग गया।
यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 28 नंबर। 28 नंबर प्रश्न है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र था। ए ऑप्शन है दांत, बी ऑप्शन है नाखून, सी ऑप्शन है पैर, डी ऑप्शन है पत्थर के औजार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र था तो नाखून था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 29 नंबर। 29 नंबर प्रश्न है कि सेन साहब अपने बेटे खोखा को क्या बनाना चाहते थे? ए ऑप्शन है डॉक्टर, बी ऑप्शन है इंजीनियर, सी ऑप्शन है खिलाड़ी, डी ऑप्शन है पत्रकार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सेन साहब अपने बेटे खोखा को क्या बनाना चाहते थे, तो इंजीनियर बनाना चाहते थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 30 नंबर। 30 नंबर प्रश्न है कि किसे खोकर ईश्वर अपना अर्थ खो बैठेंगे? ए ऑप्शन है देव को, बी ऑप्शन है धर्म गुरु को, सी ऑप्शन है दानव को, डी ऑप्शन है भक्त को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसे खोकर ईश्वर अपना अर्थ खो बैठेंगे, तो भक्त को खोकर ईश्वर अपना भी अर्थ खो बैठेंगे। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे 30 ऑब्जेक्टिव प्रश्न का हम रिवीजन कर चुके हैं, तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। और ये रहा आपके लिए होमवर्क प्रश्न, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि खोखा के दांत किसने तोड़े। ए ऑप्शन है मदन ने, बी ऑप्शन है गिरधर ने, सी ऑप्शन है सेन साहब ने, डी ऑप्शन है मदन के दोस्त ने। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.